Haryana में Congress पार्टी प्रदेश लीगल डिपार्टमेंट में जातिगत जनगणना की मांग haryana और केंद्र सरकार के सामने रखी है। haryana Congress लीगल डिपार्टमेंट के चेयरमैन लाल बहादुर ने कहा कि जाति आधारित जनगणना से पिछड़े वर्ग को अपनी ताकत का सही अंदाजा हो जाएगा और यही वजह है कि सरकार जातिगत जनगणना के लिए तैयार नहीं है। हिसार में प्रदेश haryana प्रदेश Congress लीगल डिपार्टमेंट के चेयरमैन लाल बहादुर से खास बातचीत की है total news associate editor doctor Mahesh Kumar ने।
जनगणना करवाने की मांग haryana प्रदेश Congress कमेटी की तरफ से लगातार सामने रखी जा रही है। haryana प्रदेश Congress लीगल सेल लगातार ये कोशिश कर रहा है कि haryana में जातिगत जनगणना पूरी करवा दी जाए और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए haryana प्रदेश Congress लीगल सेल के चेयरमैन लाल बहादुर खोवाल एडवोकेट इस वक्त हमारे साथ बने हुए हैं। लाल बहादुर जी, मुझे ये बताइए कि जातिगत जनगणना की आखिर haryana को जरूरत क्यों है?
ऐसा है, पिछड़े वर्गों की बहुत लंबे समय से ये मांग रही है कि जातीय जनगणना पिछड़ी जातियों की होनी चाहिए, जबकि एससी एसटी की जनगणना ऑलरेडी सरकार के पास अवेलेबल है। पिछले दिनों haryana में भी सरदार दर्शन सिंह जस्टिस की अध्यक्षता में यहाँ कमीशन सर्वे करने आया, तब भी मैंने भी बाकायदा पिछड़े वर्गों के संगठनों ने भी यह मांग रखी थी कि आप रिजर्वेशन स्थानीय निकायों में देने की बात कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले हमारा जातीय आंकड़ा आना चाहिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जानबूझ करके पिछड़े वर्गों की जनगणना इसलिए नहीं करवा रही ताकि इन लोगों को ये इस बात का आभास ना हो जाए कि हमारी जाति के लोग कितने हैं और हमारी एजुकेशनल और सामाजिक सिचुएशन क्या है। ये मांग हमारी बहुत समय चल रही। इसी तरह हमारी केंद्र सरकार से भी जब से Indira Sawhney versus Union of India का जो नौ जजों का संवैधानिक बेंच का फैसला है, उसके बाद लगातार हमारी डिमांड चल रही है केंद्र सरकार से भी कि ये जातीय जनगणना करवाई जाए, क्योंकि हमने बहुत सारी पिटिशंस सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में हमने लगाई है, लेकिन हमें सही तरीके से न्याय इसलिए नहीं मिलता क्योंकि कोर्ट्स भी इस बात के ऊपर बाकायदा कहती है कि सरकार के पास जातीय आंकड़ा नहीं है, जनगणना का आंकड़ा नहीं है, क्योंकि देश आजाद होने से पहले 1931 में ये जात जनगणना करवाई गई थी। उसके बाद लगातार हम मांग कर रहे हैं, फिर भी जातीय जनगणना नहीं करवाई जा रही है, क्योंकि इसमें जानबूझ करके भारतीय जनता पार्टी पिछड़ों को न्याय नहीं देना चाहती। Congress पार्टी ने अपना स्टैंड क्लियर किया है। पिछले दिनों राहुल गांधी ने भी कर्नाटका में बाकायदा कहा था कि भारतीय जनता पार्टी जानबूझ करके इनकी जनगणना नहीं करवा रही है, जबकि कई स्टेट के अंदर, अगर मैं बिहार की बात करूं, मध्य प्रदेश की बात करूं, कुछ स्टेट में जहां Congress की सरकार है वहां बाकायदा जनगणना करवाने का एजेंडा पास कर दिया गया है और यह भी क्लियर कर दिया गया है मध्य प्रदेश में कि अगर Congress की सरकार आएगी तो हम बाकायदा वहां पे जनगणना करवाएंगे।
तो क्या हम ये मानकर चले कि जातिगत जनगणना को लेकर कानूनी जो रास्ता है जो आप इख्तियार करने की कोशिश कर रहे थे वो पूरी तरह अब बंद हो चुका है?
बिल्कुल, मैं खुद भी मैंने एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में लगाई थी और भी बहुत सारे यहां पिटीशन लगी हैं और उन पिटीशन में बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये पॉलिसी मैटर है, ये सरकार का नीतिगत फैसला है, सरकार इसमें कराए, क्योंकि इंदिरा साहनी में ऑलरेडी कह चुकी है कि हर दस साल के बाद ये सिचुएशन क्लियर होनी चाहिए, पर ऐसा नहीं किया जा रहा क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जानबूझ करके। इसके अलावा दो हजार ग्यारह बारह में Congress की सरकार ने जातीय जनगणना करवाई थी, पर वो डिस्क्लोज नहीं हो पाई। उसके बाद सरकार ने, BJP की सरकार ने ये कहकर के उसको डिस्क्लोज नहीं किया कि ये प्रॉपर तरीके से नहीं करवाई गई है, ये आंकड़ा हम इसको पुराना होने की वजह से सही नहीं मानने, नए तरीके से हम जनगणना करवाएंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी कभी जस्टिस रोहिणी कमीशन को बनाया जाता है, कभी जस्टिस शर्मा की अध्यक्षता में कमीशन बनाए जाते हैं, पर कभी भी जातीय जनगणना का आंकड़ा बाहर भारतीय जनता पार्टी नहीं करना चाहती। ये हमारी आज भी हम हमारी मांग है, हम मांग करते हैं सरकार से कि ये केंद्र सरकार और स्टेट गवर्नमेंट ये जातीय जनगणना जल्दी से जल्दी करवाए ताकि हम हमें ये न्याय मिल सके और आम जनता को भी इस बात का पता चल सके कि हमारी सिचुएशन आज क्या है।
चलिए, जातिगत जनगणना को लेकर haryana प्रदेश Congress लीगल सेल लगातार कानूनी रास्ता इख्तियार करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कोर्ट की तरफ से ये आदेश दिए जाते हैं, ये फैसला दिया जाता है कि ये नीतिगत फैसला है और सरकार इस पर खुद फैसला करे। बहरहाल लगातार मांग यहाँ पर सामने रखी जा रही है कि पिछड़े वर्गों की असल संख्या क्या है उसका खुलासा होना चाहिए और इसी को लेकर haryana प्रदेश Congress लीगल सेल लगातार अपना दबाव, अपनी कोशिशें बढ़ाता नजर आ रहा है। सहयोगी कमल के साथ doctor Mahesh Kumar, total news, Hisar.